नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं लाइव सिटी। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर के गिरावट के साथ साथ अब बिहार में अनलॉक की भी प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो वहीं दूसरी तरफ एम्स के डायरेक्टर रणदीप गुलेरिया ने 6 से 8 हफ्तों में कोरोना की तीसरी लहर की आशंका जताई है। इन सब सवालों के बीच सबसे ज़्यादा अगर कोई परेशान है तो वो है हमारी आम जनता। वो इस उलझन में है कि वो तीसरी लहर की शुरुआत से डरे या फिर ये दूसरी लहर के गिरावट में आई कि खुशी मनाए, और इसके बावजूद अगर वो घर से बाहर निकले तो क्या कुछ सावधानी बरते। इन सब सवालों से जुड़ा जवाब हम लेते हैं आज बिहार के सबसे जाने माने फिजिशियन डॉक्टर राजीव रंजन से। सर, आपका LiveCities में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये रहेगा कि बिहार में अभी दूसरी लहर में गिरावट देखी जा रही है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ जो एम्स के डायरेक्टर है रणदीप गुलेरिया, उन्होंने तीसरी लहर से लोगों को सावधान किया है। तो आप इस पर लोगों को क्या सलाह देना चाहते हैं कि जब वो घर से बाहर निकले तो क्या कुछ सावधानियां बरतें?
देखिए, तीसरी लहर, चौथी लहर, पांचवी लहर ये आता रहेगा, लेकिन सबसे ज़रूरी है कि अगर व्यक्ति अपना बिहेवियर सुधार ले, स्व अनुशासन, क्योंकि ये भी निश्चित है कि अनिश्चित काल तक लॉकडाउन बढ़ाया नहीं जा सकता, व्यक्ति को अपने अनुशासन से चलना पड़ेगा। इसलिए गुलेरिया साहब जो बोल रहे हैं, चाहे जो भी डॉक्टर बोल रहे हैं, मंशा यही है कि हर व्यक्ति अनुशासित तरीके से कोविड अप्रोप्रिएट नॉर्म जो है बिहेवियर है उसका पालन करे, यानी बिना मास्क के बाहर न निकलें। जितना भी अनलॉक होगा, मार्केट होगा, उसमें आपको मास्क लगाना है। दूसरा कि डिस्टेंसिंग का पालन करना है, और तीसरा कि सैनिटाइज करना है। क्योंकि अब, अब सवाल यह है कि जब तक आप खुद अनुशासित नहीं होंगे, जब खुद नियम के अनुसार नहीं चलेंगे, सरकार डंडे के बल पर कितना ज़्यादा आपको कंट्रोल करेगी। ये तो एक बानगी हो गया आपको दिखाने के लिए, जो लॉक, लॉकिंग की प्रक्रिया है कि आप ऐसे ऐसे चलिए तो इंसिडेंस कम हो जाएगा। तो जहाँ तक थ्री टी का सवाल है, जो आप जानती होंगी थ्री टी और वन वी, तो थ्री टी का मतलब है कि टेस्ट, ट्रैकिंग और ट्रीटमेंट। तो जहाँ कुछ संदेह हो तुरंत टेस्ट कीजिए, ट्रैक कीजिए और ट्रीट कीजिए और वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन कीजिए। तो आगे आने वाले किसी लहर से बचने के लिए सबसे ज़रूरी है कि ये तीन टी का भरपूर इस्तेमाल और ज़्यादा से ज़्यादा लोग वैक्सीन ले लें, क्योंकि वैक्सीन के बारे में जो फैली हुई भ्रांतियाँ हैं, जैसे एक था कि इससे आपका पुरुष प्रजनन क्षमता में ह्रास होता है, जो कि अभी हाल के अनुसंधान में क्लियर हो गया कि इसका कोई असर नहीं है। दूसरी बात कि प्रेगनेंसी, लैक्टेशन, हर तरह की महिलाएं टीके को ले सकती हैं, इसलिए सारे लोग टीका लगवाएं।
मास्क का इस्तेमाल करें, डिस्टेंसिंग पालन करें, तो अगर लहर आएगा भी तो आप अस्पताल नहीं जाएंगे, आपको हल्का सा छू के वो निकल जाएगा। लेकिन अगर आपका अनुशासन भंग हुआ, लक्ष्मण रेखा अगर आपने भंग की, पार की, तो रावण आएगा, कोरोना रूपी रावण, और आपको हर के ले जाएगा। कहाँ ले जाएगा इसकी इसकी कल्पना आप नहीं कर सकते।
सर, मेरा साथ ही साथ आपसे एक सवाल और रहेगा कि अभी मुख्यमंत्री ने ट्वीट करके ये जानकारी दी है कि इस बार जो अनलॉक में रियायतें दी गई हैं उनमें पार्क और उद्यानों को भी खोला गया है। तो जो लोग मॉर्निंग वॉक के शौकीन हैं या डॉक्टर भी सजेस्ट करते हैं कि आप पार्क में जा सकते हैं, उससे आपको कोरोना का कोई डर नहीं है, आप खुले हवा में टहल सकते हैं। तो अब लोग इस असमंजस में हैं कि हम पार्क जाएं या फिर न जाएं, क्योंकि उन्हें दूसरी तरफ ये भी चिंता है कि कहीं तीसरी लहर के वो शिकार न हो जाए।
देखिए, सबसे बड़ी बात है पूजा जी कि चिंता और भय के वातावरण से बिल्कुल अपने आप को मुक्त कर लीजिए, क्योंकि चिंता और भय एक इतना बड़ा खलनायक है कि जो आपकी इम्यूनिटी पावर को तुरंत घटा देता है और कोई भी वेव आएगा उसमें आप ग्रसित हो जाएंगे। भय को निर्मूल रखिए, कहीं कोई डरने की ज़रूरत नहीं। हाँ, एक ही चीज़ है कि पार्क में जाइए, क्योंकि पार्क में जाना निहायत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे, मॉर्निंग वॉक नहीं करेंगे तो आपका इम्यूनिटी लेवल कम हो जाएगा, आपका वजन बढ़ेगा, एक अलग कॉम्प्लिकेशन है कोरोना का। टहलें, लेकिन मास्क पहन के टहलें। कभी साथ में आठ दस लोग जैसे होते हैं कि दोस्ती मना रहे हैं, साथ में टहल रहे हैं, गर्मा गर्म डिस्कशन हो रहा है फिल्म पे, राजनीति पे, इससे बचें। अकेले टहलें, अगर दो आदमी हैं भी तो डिस्टेंसिंग छः फीट का रहना चाहिए। तो अगर आप किसी पार्क में, किसी उद्यान में अगर इसका पालन करेंगे, मास्क पहनेंगे, छः फीट की दूरी बरकरार रखेंगे, हाथ में एक सैनिटाइजर से छोटा सा शीशी रखे रहिए, सैनिटाइज करते रहिए, कहीं कोई भय की ज़रूरत नहीं है। और जाने के पहले आप कोशिश कीजिए कि या तो पहला डोज या दूसरा डोज टीका लग जाए तो और अति उत्तम, आप बिल्कुल महफूज हैं, बिल्कुल सुरक्षित हैं।
अ, सर, इसके साथ मेरा एक और सवाल रहेगा कि तीसरी लहर में बातें ये सामने आ रही थी कि बच्चों को इससे ज़्यादा खतरा है। तो अगर बच्चों को इससे ज़्यादा खतरा है, आप जानते ही होंगे कि बच्चे पार्क में जाना काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं और कुछ दिनों से जैसे स्कूल कॉलेज वगैरह बंद है तो बच्चे घर में बहुत बोर भी हो चुके हैं, तो वो अपने गार्जियन से, पेरेंट्स से ज़रूर जिद करेंगे कि वो पार्क जाएं। अब इसमें गार्जियन और पहले से डरे हैं कि उनको ये लग रहा है कि तीसरी लहर में जिस हिसाब से कुछ डॉक्टरों ने बताया है कि बच्चों पे इस पे ज़्यादा खतरा है या कहीं-कहीं से बातें आ रही हैं, तो उस हिसाब से वो अपने बच्चों को घर में बंद रखना चाहते हैं। तो आप इस चीज़ से जुड़े क्या सलाह देना चाहते हैं उन पेरेंट्स को?
देखिए पूजा जी, ए, कोरोना काल में बहुत सारे न्यूज़, बहुत सारी भ्रांतियाँ आती रहती हैं, बहुत सारे डर के संदेश आते रहते हैं। आप लोगों का यही रोल है कि ये सारे भय के वातावरण से लोगों को दूर हटाना, बहुत ज़्यादा दहशत के माहौल हावी नहीं होने पाए। इसके लिए ज़रूरी है कि कहीं से अगर रिपोर्ट आई है कि बच्चों में बहुत ज़्यादा संक्रमण हो जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है।
बच्चों का संक्रमण उतना ही होगा जैसे फर्स्ट वेव और सेकेंड वेव में हुआ। बच्चे कम संक्रमित होंगे क्योंकि बच्चों का इम्यूनिटी पावर बढ़ा रहता है। हाँ, जो बच्चे मोटापे से ग्रस्त हैं, जो बच्चों में कोई बीमारी है, आनुवंशिक बीमारी है या हृदय की बीमारी है, तो जैसे एडल्ट में खतरा रहता है, बच्चों में भी खतरा रहेगा। तो बच्चों में डिजायरेबल है कि दो से पाँच साल के बच्चे गार्जियन की देख रेख में मास्क पहने। पाँच साल के ऊपर के बच्चों को मास्क पहनना अनिवार्य है। अगर कहीं बाहर भी जाएं, जैसे पार्क में जाएं, अपना माँ और माँ बाप इस अनुशासन को जब खुद एडॉप्ट करेंगे तो माँ बाप से बच्चा सीखता है। अगर आप ही सब कुछ फेंक देंगे तो बच्चा तो चला जाएगा, उसको इन्फेक्शन हो जाएगा। तो इसलिए ये डरने की ज़रूरत नहीं है कि बच्चों में कोई वेव अगर आवेगा तो उसमें संक्रमण ज़्यादा होगा। संक्रमण वही रहेगा, परसेंटेज वही रहेगा जो फर्स्ट और सेकेंड वेव में हुआ, कॉम्प्लिकेशंस वही रहेंगे। तो जैसे कॉम्प्लिकेशन एडल्ट में ज़्यादा होता है, कभी-कभी कुछ परसेंटेज में बच्चों में भी होगा। बच्चों को अगर बचाना चाहते हैं, बच्चों को आप बिल्कुल आप कुशलता से रखना चाहते हैं, तो बच्चों में भी मास्क की आदत डलवाइए, डालिए। पाँच साल के बच्चों में बहुत मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर बाहर कहीं भीड़ भाड़ जगह जा रहे हैं तो मास्क पहनिए। घर में अगर रहें तो बच्चों को मास्क पहनाने की ज़रूरत नहीं है। तो बस इतना ही कीजिएगा। बाकी इसमें सबसे बड़ी बात है कि डर को निकाल दीजिए, ऐसा कुछ नहीं होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद sir live city LiveCities के साथ बने रहने के लिए। Thank you so much.
धन्यवाद।
अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। साथ ही साथ आप हमें Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। हमारे साथ लाइव सिटी में बने रहने के लिए धन्यवाद।